जय माता की दोस्तों, आने वाले करवा चौथ की आप सभी बहनों को हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई। सबसे पहले जो गर्भवती महिलाएं हैं वो करवा चौथ का व्रत कैसे करें, करें या ना करें, यदि करें तो किस प्रकार करें और कैसे पूजा करें, संपूर्ण जानकारी एक वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं। फ्रेंड्स, यदि आप इस बार गर्भवती हैं और करवा चौथ का व्रत में आप संशय बनाकर रखे हुए हैं कि हम व्रत करें या ना करें, तो आपको व्रत नहीं छोड़ना है, आपको व्रत करना है। लेकिन कुछ नियमों में गर्भावस्था में छूट मिलती है, जैसे कि पूरा दिन निर्जला व्रत रखा जाता है, लेकिन गर्भावस्था में कुछ नियमों का पालन करके व्रत किया जाता है, क्योंकि देखिए गर्भावस्था में पल रहे जीव के भी नुकसान नहीं होना चाहिए और आपके बच्चे की स्वास्थ्य पर कोई असर ना पड़े। इसीलिए सबसे पहले तो जब आप सुबह सरगी खाएं तो अच्छे से सरगी खा लीजिए और ध्यान रखें पानी उस समय आप ज़रूर पिएं, साथ में चाय ना पिएं आप, और साथ में आप नारियल पानी ले सकते हैं, जल ले सकते हैं, जूस ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं। साथ में ड्राई फ्रूट ले लीजिए, फल ले लीजिए। और सुबह सरगी में आप तला हुआ और भुना हुआ खाना कम से कम खाएं, ऐसा खाना खाएं जिससे आपको पूरा दिन एनर्जी रहे। सरगी लेना आप गर्भावस्था में बिल्कुल भी ना भूलें, सरगी लेकर ही आपको व्रत करना है। उसके बाद मित्रों दूसरा क्वेश्चन आता है, गर्भावस्था में करवे फेरें या ना फेरें। फ्रेंड्स, करवे आपको फेरने हैं। करवे ऐसा नहीं है कि बिना फेरे आपको व्रत करना है। आप पार्वती माता से करवा बदल लीजिए, पार्वती माता भी एक स्त्री है, उन्हें भी सब स्थिति का पता है। आप करवे कैसे फेरने हैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। दूसरा प्रश्न, क्या पूरा दिन निर्जला रहना है? तो फ्रेंड्स, पूरा दिन आपको निर्जला नहीं रहना है गर्भावस्था में। देखिए, पेट में जो आपके बच्चा है उसके स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना है। तो आप 12 बजे के बाद कभी भी कथा सुन लीजिए। 12 बजे के बाद कथा सुनने के बाद आप एक स्थान पर बैठकर ही जल या जूस ले सकते हैं, कुछ खाएं खा सकते हैं तो अपनी सासू माँ से पूछ लीजिएगा। बिना खाए भी आप केवल जल और जूस लेकर शाम तक का व्रत रह सकते हैं। जूस और जल से भी आपको काफ़ी एनर्जी मिल जाएगी। यदि आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा डाउन हो गई है स्थिति, तो आप कोई एक फल ले लीजिए, केला ले सकते हैं, सेब ले सकते हैं, क्योंकि करवा माता को भी पता है आपकी स्थिति का। और ऐसे में आप अपने बच्चे का ध्यान ज़रूर रखें, ऐसा ना हो पूरा दिन निर्जला व्रत रहने से आपका स्वास्थ्य और आने वाले बच्चे का स्वास्थ्य बिगड़ जाए। गर्भावस्था में इस तरह से आप व्रत कीजिए, सरगी अच्छे से लीजिए और 12 बजे के बाद, दोपहर को 12 बजे के बाद किसी भी समय आप कथा सुनकर दूध, चाय जूस, पानी और फल एक ही स्थान पर बैठकर ले लीजिएगा। बार बार उठना नहीं है आपको जब ये सामान आप लें। उसके बाद आप आठ बजे के करीब, लगभग आठ, साढ़े आठ बजे के करीब चंद्रमा जी निकल जाएंगे और उसी तरह से चंद्रमा को अर्घ देकर, पति की पूजा करके, चंद्रमा की पूजा करके आप व्रत खोल सकते हैं। गर्भावस्था में भी आपको व्रत अवश्य ही रखना चाहिए। कोई भी सुहाग का व्रत यदि हम शुरू करते हैं तो उसे बीच में नहीं छोड़ा जाता। आशा है आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको इस जानकारी से कुछ भी लाभ हुआ है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय करवा माता अवश्य लिखें।